नमस्कार and welcome you to world affairs. मैं हूं prashant dhawan. नाउ यहाँ पे आप लोग बिल्कुल ठीक पढ़ रहे हो, डोनाल्ड Trump और व्लादिमीर Putin को हो सकती है Jail. और कितनी अजीब बात है आज के समय के ये दोनों लीडर्स जो कुछ ही साल पहले मिलकर समिट्स किया करते थे, यूएस रशिया रिलेशंस को इम्प्रूव करने की बात करते थे, अब पॉसिबिलिटी है कि दोनों Jail में जाएंगे। नाउ मैं यहाँ पर यह मेंशन करूंगा, Trump शायद उन गिने चुने यूएस प्रेसिडेंट्स में से थे जो जेन्युइनली रशिया को समझते थे। Trump ने ऑन रिकॉर्ड काफ़ी बार कहा था कि रशिया यूएसए का मेन एनिमी नहीं है, एक कंपेटिटर हो सकता है डिफेंस मार्केट में, क्योंकि रशिया भी हथियार बेचता है, यूएसए भी बेचता है, मगर ये दोनों देश एनिमी नहीं है Trump के हिसाब से। यूएसए का मेन फोकस होना चाहिए चाइना पर, ये Trump ने कई बार कहा था, मगर अनफॉर्चुनेटली जो बाइडन इस फिलोसफी पे नहीं चले और बाइडन के अंडर नेटो ने एक्सपेंशन करना स्टार्ट कर दिया और उसके बाद अनफॉर्चुनेटली यूक्रेन वॉर भी हो गई। अब यहाँ पे आप कहोगे अच्छा ठीक है, मगर व्लादिमीर Putin, सबसे पहले ये बताओ व्लादिमीर Putin Jail कैसे जा सकते हैं? और हाल ही में इसको लेकर बहुत सारे आर्टिकल आए हैं कि जी आईसीसी, ये आईसीसी क्रिकेट वाला आईसीसी नहीं है, ये है international criminal court. International criminal court ने हाल ही में अरेस्ट वारंट घोषित कर दिया है व्लादिमीर Putin पर। और यहाँ पे ना देखो, घूम फिर के मैं कहूँगा Putin ने ही खुद को फंसा लिया। ये पूरा केस मैं आपको समझाऊंगा, साथ ही साथ डोनाल्ड Trump का जो इशू है ये भी हम जानेंगे। मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन ये है कि अल मोमीद अल हिंद 2023 ये युद्धाभ्यास काफी news में है, आपको बताना है कि ये युद्धाभ्यास भारत किस देश के साथ करेगा। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शन, यूएई, सऊदी अरेबिया, कतर या फिर ओमान। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के अंत में। Now Putin का केस अगर हम देखें तो Putin पे आरोप लगा है बच्चा चोरी का। जी हाँ, आपने सही सुना। अगर आप सोच रहे हैं कि वेट, Putin ने अटैक किया था यूक्रेन पर तो शायद उसकी वजह से ये सब हो रहा है, नहीं, ये अभी के लिए जो मेन सजा Putin को हुई है ये बच्चा चोरी के केस में हुई है। क्योंकि अब आप सुनोगे आपको अजीब लगेगा, इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट ने यह कहा है कि रशियन प्रेसिडेंट के ऑर्डर्स के अंडर ना जो जो एरिया रशिया ने कब्जा लिया यूक्रेन का, वहां से बच्चे निकाल कर रशिया में भेजे गए हैं। अब रशिया का कहना यह है, बहुत ही बेसिक बात है कि जिस इलाके में कॉन्फ्लिक्ट चल रही है, जहां पे हम एडवांस कर रहे हैं, वहां पर बच्चों को रखना ठीक नहीं है। कल को कोई मिसाइल आ गया, कुछ बॉम्बिंग वगैरह हो गई, तो उस केस में हम क्या करेंगे? तो बच्चे जो भी है यूक्रेन के, ये रशिया लगातार यहाँ का जो रीजन है इससे निकाल रहा है। मगर इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट ने यह कहा है कि ये देखो, इनके लॉज के हिसाब से सही नहीं है, किसी भी देश में एक ऑक्यूपाइड टेरिटरी में उनकी पॉपुलेशन को फोर्सेबली मूव नहीं करवा सकते। और व्लादिमीर Putin यहाँ पर फंस इसलिए गए हैं क्योंकि इनके सरकारी मीडिया ने यह बात खुद पब्लिश करी थी कि व्लादिमीर Putin के ऑर्डर्स पर बहुत सारे यूक्रेन के बच्चों को निकाला जाएगा यूक्रेन से और इनको रशिया में रखा जाएगा। ना आप ये सब सुन के कह सकते हैं ये तो बहुत ज़्यादा एक अजीब सा रीज़न है, एक वर्ल्ड लीडर को कहने का कि आपको हम अरेस्ट करेंगे। जी हाँ, देखिए, अब कह सकते हो आप रीज़न थोड़ा सा अनयूजुअल है, मगर रशिया का स्टांस सभी के लिए ये है कि हम लगातार यूक्रेन के बच्चों को बचाते रहेंगे, चाहे इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट कुछ भी कहे। ये बार बार रशिया कह रहा है कि हम अभी और बहुत सारे बच्चों को यूक्रेन से निकालेंगे, रशिया लेके जाएंगे। अब यहाँ पर आप कहोगे इस सब का इम्पैक्ट Putin पे क्या आएगा, और अमेरिकन मीडिया ये क्यों कह रहा है कि Putin की दुनिया अब बहुत ज़्यादा छोटी हो गई है, मतलब कि बहुत कम देश बचे हैं जहां पर व्लादिमीर Putin जा सकते हैं। तो इसका आंसर है ये आपके सामने। ये आप जो वर्ल्ड में आप देख रहे हो, यहाँ पे जो भी हरी कंट्री है ये इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट को एक्सेप्ट करती है, उसकी जुरिस्डिक्शन को मानती है। तो मान लीजिए हाइपोथेटिकली स्पीकिंग कल को व्लादिमीर Putin ऐसे ही जाते हैं स्वीडन में या फिर यूके में या फ्रांस में या किसी भी हरे देश में, तो इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट की रूलिंग के हिसाब से Putin को अरेस्ट कर लिया जाएगा। Putin इन हरे देशों में विजिट नहीं कर सकते। यूएसए एक टाइम पर इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट को मानता था, मगर बाद में यूएसए ने खुद को विड्रॉ कर लिया इससे। रशिया भी आज के समय आईसीसी को नहीं मानता। उसके अलावा चाइना, india, पाकिस्तान ने कभी भी इस कोर्ट को एक्सेप्टेंस नहीं दी है। तो Putin कल को चाइना जाए, india में जाए, पाकिस्तान में, श्रीलंका में, ये सारे जो लाल कंट्रीज हैं या फिर इवन जो ऑरेंज कंट्रीज है यहाँ पे जाए, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। हाँ, पॉसिबिलिटी ये है कि जो यूरोपियाई देश है वो इन द फ्यूचर भारत पे प्रेशर डाल सकते हैं कि india को भी इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट का सिस्टम ज्वाइन करना चाहिए। ये प्रेशर india पे 2005 से बना हुआ है और इन द फ्यूचर हो सकता है कि ये प्रेशर और ज़रा बढ़े। उसके अलावा देखो, अब 2023 में ना india जब जी ट्वेंटी का समिट होस्ट करेगा और व्लादिमीर Putin भारत में आएंगे, उस टाइम india पे डेफिनेटली प्रेशर रहने वाला है। और अब पॉसिबिलिटी ये भी है कि कई वर्ल्ड लीडर्स Putin के साथ टेबल पर बैठे भी ना, और कहीं ना कहीं देखिए इस सब का इम्पैक्ट जी ट्वेंटी समिट पे भी होगा। तो डेफिनेटली मैं कहूँगा india के पर्सपेक्टिव से ये एक खराब news है। फिर हम बात करें Trump के केस के बारे में। Trump का केस बहुत ही निराला है। Trump देखिए खुद ही कह रहे हैं, इन्होंने खुद अपने social media platform Truth Social पे लिखा है कि पॉसिबिलिटी है कि इनको बहुत ही जल्द अरेस्ट कर लिया जाए। हालांकि यूएसए की फेडरल एजेंसीज ने ये बात कहीं से बोली नहीं है कि ये Trump को अरेस्ट करेंगे, मगर Trump खुद ही इस बात की प्रेडिक्शन कर रहे हैं कि बहुत ही जल्द हो सकता है कि इनको अरेस्ट कर लिया जाए। अरेस्ट करने का रीज़न क्या है? देखो, Trump पर आरोप ये लगा कि इनका एक रिलेशनशिप था स्टॉर्मी डैनियल्स के साथ, इस महिला के साथ, और जब 2016 में Trump का इलेक्शन कैंपेन चल रहा था, ये यूएसए के प्रेसिडेंट बनने की कोशिश कर रहे थे, हिलरी क्लिंटन को हराने की कोशिश कर रहे थे, उस वक्त इन्होंने एक लाख तीस हजार डॉलर दिए इस महिला को चुप रहने के कि ये किसी को बताना मत कि हमारा रिलेशनशिप था एक टाइम पर। ना ये सब जो है ये Trump का पर्सनल इशू है, मगर मेन प्रॉब्लम आती है कि ये वाला जो पैसा है ना, एक लाख तीस हज़ार डॉलर, ये कहाँ से आया? क्या ये पैसा अकाउंटेड था? क्योंकि अब क्वेश्चन इसी बात को लेकर है कि ये पैसा अगर Trump की जो कंपनी है उससे आया है तो ये तो गलत बात है, क्योंकि ये पैसा कभी अकाउंट्स में शो तो हुआ नहीं है, ये गलत तरीके से इनकी कंपनी से निकाला गया और इस महिला को पे किया गया। तो इस वजह से हो सकता है कि Trump को Jail हो जाए और ये Jail चालीस साल तक की हो सकती है, क्योंकि Trump पे आरोप बहुत सारे लगेंगे कि इन्होंने झूठ भी बोला था, ये बात छुपाई भी थी, इस बात की वजह से यूएसए की जो इमेज है इंटरनेशनली ये खराब भी हुई है। तो ये जो सारे इश्यूज हैं इन पर यूएसए की कोर्ट मानती है कि हाँ बिल्कुल Trump को Jail में जाना चाहिए, तो ये Jail बहुत ही लंबी हो सकती है। नाउ एक इंटरेस्टिंग बात देखिए, जो यूएसए में वकील है ना, जो डोनाल्ड Trump के पीछे पड़ा हुआ है, उस आदमी को फंड किया जा रहा है जॉर्ज सोरोस द्वारा, ये एक रिपोर्ट ने कहा है। तो जॉर्ज सोरोस इंटरेस्टिंगली आपको हर जगह दिखेंगे। और इलॉन मस्क जो अपने आप में बहुत ही अमीर इंसान है, इन्होंने ये प्रेडिक्शन करी है कि अगर मान लो डोनाल्ड Trump पे ये सब चार्जेस लगा दिए जाते हैं तो इसकी वजह से ना Trump 2024 में बहुत ही बड़े मतदान के साथ वापस पावर में आएंगे, क्योंकि लोग जो बाइडन से नाखुश हैं। Now again मुझे पर्सनली पता नहीं कि डोनाल्ड Trump को ये जेन्युइनली अरेस्ट करेंगे या नहीं करेंगे, बहुत कुछ डिपेंड करता है यूएसए के कोर्ट पर। यूएसए के इतिहास में आज तक किसी भी फॉर्मर प्रेसिडेंट को अरेस्ट नहीं किया गया, तो अगर ये होता है तो ये हिस्ट्री मेकिंग होगा। Now Indian perspective से अगर हम बात करें तो हम पे क्या इंपैक्ट आता है सबका। देखिए हम पे इम्पैक्ट इसलिए आता है क्योंकि हम ये चाहेंगे कि यूएसए में दो टाइप की आवाज़ रहे, बाइडन की भी आवाज़ इंपॉर्टेंट है, Trump की भी आवाज़ इंपॉर्टेंट है। Trump अपने आप में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट काउंटर है जो बाइडन का। याद रखिएगा डोनाल्ड Trump के अंडर ही हमने आर्टिकल 370 रिमूव किया था कश्मीर से। उसके अलावा जो आज के समय एप्पल की मैन्युफैक्चरिंग हो रही है india में, बहुत सारी अमेरिकन कंपनीज ने शिफ्ट किया है फ्रॉम चाइना टू india. इसका मेन रीजन था डोनाल्ड Trump की ट्रेड वॉर, और Trump ये बात जानते हैं, इसलिए इन्होंने खुद कहा था कि india को कभी भी इनसे बढ़िया दोस्त नहीं मिला। हालांकि मैं ये कहूँगा कि एक एस्पेक्ट है जहां पर Trump ने india को लॉस दिया था, जैसे कि Trump ने india का GSP generalise system of preference का जो ये ट्रीटमेंट है ये india से छीन लिया था, जिसकी वजह से हमको कई मिलियंस का लॉस हुआ। मगर मैं कहूँगा इस एस्पेक्ट को आप अगर इग्नोर करें तो डेफिनेटली india को काफ़ी फ़ायदा हुआ है Trump की वजह से। और वैसे देखो बाइडन ने भी ये जो जीएसपी स्टेटस है india का रिस्टोर किया नहीं है, तो कल को Trump हो बाइडन हो, मुझे लगता नहीं है कि जीएसपी स्टेटस india का वापस आने वाला है। तो आने वाला समय दोनों लीडर्स के लिए काफ़ी खतरनाक होगा। Putin के लिए एक बहुत ही सिंपल रास्ता है, जो जो हरे देश है वहाँ पे इनको नहीं जाना, ये बात ऑब्वियसली मुझसे ज़्यादा ये खुद समझते होंगे। तो Putin डायरेक्टली Jail जाएंगे, इसके चांसेस काफ़ी कम लग रहे हैं। Trump का केस डिफरेंट है, कोर्ट देखना होगा कि क्या कहती है Trump के केस में। Now finally वापस आते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ कि एक्सरसाइज अल मुहीद अल हिंद 2023 ये काफ़ी हद तक news में है। आपको बताना है कि india ये एक्सरसाइज किस देश के साथ कर रहा है। तो सही आंसर है यहाँ पर option B, the country of Saudi Arabia. यहाँ पे आप देख पाओगे इंडियन नेवल फोर्सेस और रॉयल सऊदी नेवल फोर्सेस ये दोनों रिसेंटली मिली है और बातचीत चल रही है कि किस तरीके से अल मुहीद अल हिंद को कंडक्ट किया जाएगा। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि unacademy की एक मैसिव सेल चल रही है जिसके अंडर आपको 20% discount मिलेगा सारे unacademy कोर्सेज पर। ये discount यूजुअली होता है 10% का। Now comment section में जाइए, यहाँ पे आपको मिलेंगे सारे link. For example let's say आप प्रिपेयर कर रहे हैं बैंक एग्जाम के लिए, तो जो बैंक एग्जाम का लिंक है यहाँ पे आपको करना है क्लिक और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं ये कोर्स। Now जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं ये पे करने की ज़रूरत नहीं है, सिंपली यहाँ पर कोड यूज़ करिए PD10 और प्राइसेस गिरना स्टार्ट कर देंगे। You will be able to save a lot of money, so use the code PD10 and save money. इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.